हेलो स्टूरेंट आज हम स्टूडी करेंगे रिलेशन्शिप बिट्विट्विन दिस्क्रिमिनेंट एंड नेचर विट जेनल एक्वेशन क्या थी स्टूरेंट मैंने पीछली वीडियो में आपको बताया था A X स्कूर प्लस B X प्लस B इक्वल टो इस से हमने कॉर्टिक फॉर्मूला निकाला था minus B plus minus root B square minus 4A3 upon 2A ठीक है स्टूइट और वी स्कूर माइनस 4AC को हमने बताया था क्या ऐसे बॉक्स में करके ही बताया था डिसक्रिमिनेंट ठीक है स्टूइट्स डिसक्रिमिनेंट को हम कैपिटल डी भी बूलते हैं ठीक है इसका मतलब यह हुआ कि इस फॉमुले को ऐसे भी लिखा जा सकता है प्लस माइनस रूट कापिटल डी ठीक है स्टूरिंस, अब यह कापिटल डी, इस डिस्कृमिनेंट, डिस्कृमिनेंट और नेचर ऑप दीूट कैसे पता गाएंगे दिस्क्रिमिनेंट से हम दिस्क्रिमिनेंट की हल्प से हम ने चरों प्रूट्स पता कर सकते हैं दिस्क्रिमिनेंट से एक वो सकते हैं दिस्क्रिमिनेंट से हम लघ इपर ही Umm summary if d is less than 0, यह 3 cases होते है, d is equal to 0 होगा, तो roots are real and equal होगे, roots are real and equal, यह आपको learn का पढ़ेगा, and d is greater than 0 होगा, तो roots are real and distinct, roots are real and distinct and less than 0 होगा, the roots are imaginary, यह, root does not exist, roots are imaginary or does not exist, अब इसका मितलब के है, roots are real and equal, इसका में एक्जाम्पल लिखते है, x, a minus b, यह, a plus b, a plus b, quantity equation के दो roots आएंगे, तो यह ऐसे होगा, दो equal roots आएंगे, अब इसमें क्या होगा, x plus a आएगा, और कुछ भी आ सकता है, x plus b, ठीक है students, यह roots जो है, distinct है, अलग-अलग roots आएंगे, यहां पर equal roots आएंगे, यहां तो, d जो है, less than 0 का मतलब है, d की value आ रही है, आपकी negative में, इन दोनों में negative नहीं आएंगे, इन दोनों में positive आएंगे, नहीं के d is greater than 0, इसका मतलब, d is, d equal to positive value देगा कुछ, और d equal to 0, तो equal to 0 हो जाएगा, ठीक है students, अब find the discriminant of quadratic equation, यह question करते हैं, यह discriminant find करना, यह equation दे रखिया है, आपको इस chapter में, factorization method से भी, roots निकालने होंगे, जैसे कि splitting दा middle term करते हैं, उसका जो दो factors आते थे, उनको roots होंगे, ठीक है students, अब हम यह discriminant find करते हैं, discriminant का capital D बोलते थे, और capital D equal to b square minus 4, a सी होता है, ठीक है students, अब b क्या है coefficient of x है, b is coefficient of x, and a, a क्या है, पहले a ही लिख, a equal to, और c, अब इसमें देखिये, b is minus 4, और a 1 है, c भी 1 है, इसमें इसे रफुट करना हैं, district, discriminant, mi square मतलब, minus 4, O square minus 4 into 1 into 1, क्या जा जागा बता, और स्कोर है 16, 16 minus 4, this is 12, टेक इस तुरेंट, और इस्क्रिमिनेंट क्या जा जागा है, है, इस क्या जाएगा, इस का मतलब है कि इस कोड़िक एक कोईशन के दो निगलेंगे, वो होगे अलग-अलग, equal नहीं होंगे जैसे a plus b into a plus b नहीं होंगे equal नहीं होंगे x plus a होगा या कोई x minus b हो सकता है ऐसे होंगे अलग-अलग roots होंगे इसका मतलब है d अगर greater होगा तो अलग-अलग roots आएंगे लेकिन un-equal होंगे है अलग-अलग